अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ फ़्रॉक की जो है वो डिज़ाइनिंग, cutting और स्टिचिंग शेयर करूँगी। सबसे पहले हमने जो है वो कुर्ती जो टॉप लेना है अपना, उसकी जो चौड़ाई है पंद्रह इंच लेनी है और जो लंबाई है वो हमने इस तरह से ग्यारह इंच मैंने ली है और जो है वो फोर फोल्डिंग करके हमने जो है वो इस तरह से रख लेना है। और रखने के बाद जो हमें तीरा चाहिए वो हम मैंने साढ़े दस इंच पे इस तरह से निशान लगाऊंगी और साढ़े पाँच इंच के ऊपर जो है वो मैं कंधे की इस तरह से सीधा निशान लगाकर गुलाई कर लूँगी। हमें जो ऊपर वाली साइड पर भी आधे इंच का इस तरह से निशान लगा के साढ़े तेरह इंच की हमें जो है वो चेस्ट चाहिए, तो हम इस तरह से निशान लगाकर इस तरह से आपने जो है वो cutting कर लेनी है इसकी। हमें जो घघरी चाहिए वो हमारी चौड़ाई जो है वो अठारह इंच ले रही हूँ मैं और लंबाई जो है वो आप देख लें इस तरह से, वो भी अठारह इंच ही है। और फ्रंट वाली साइड को आपने इस तरह से रखने के बाद इस तरह दरमियान से आपने कट कर लेना है। और मैं एक पट्टी ले रही हूँ जिसकी चौड़ाई तकरीबन डेढ़ इंच है और कन्नी वाली साइड ले रही हूँ तो उसकी इस तरह से फ्रिल बना लूँगी पहले। और जो है वो टॉप की फ्रंट साइड लेके दो इंच के ऊपर इस तरह से निशान लगा के और फिर साढ़े आठ इंच के ऊपर, सात इंच के ऊपर निशान लगाकर इस तरह से गुलाई कर लूँगी, ठीक है। गुलाई करने के बाद जो है वो इस तरह से फ़ोल्ड करके और ऊपर टैप कर लें आप थोड़ा सा, तो उससे क्या होगा, निशान दूसरी साइड पर भी आ जाएगा। फ्रिल को इस तरह जो है वो रखें और इस तरह रख कर जो है वो यहाँ पर सिलाई लगा लें इसकी, ठीक है, इस तरह। उसके बाद मैं ज़िगज़ैग लेस लगा रही हूँ, इसके ऊपर इस तरह से रख के सिलाई लगा लेंगे। डबल ज़िगज़ैग लगाऊंगी, इसके आगे भी लगाऊंगी। ये देखें इस तरह से ये लग के रेडी हो गई है हमारी। इसके बाद जो है वो मैं इसको इस तरह से फ़ोल्ड करके दरमियान से जो है वो कट कर दूँगी। इस तरह से कट कर दिया है मैंने। और दो इंच के ऊपर इस तरह से निशान लगाने के बाद तीन इंच के ऊपर लंबाई में निशान गले का लगा रही हूँ। उसके बाद इसकी गुलाई करके इसको काट लें आप, ठीक है। इसकी cutting कर लेंगे इस तरह से। और ये देखें ये सेपरेट दो जो है वो हमारे पार्ट हो गए हैं। उसके बाद एक साइड की जो है वो एक साइड की घघरी एक साइड पर और दूसरी की दूसरे साइड पर प्लेट डाल के या फिर चुन्नट डालकर अटैच कर लें। ये मैंने अटैच कर ली है। उसके बाद मैं एक पट्टी ले रही हूँ दो इंच चौड़ाई में, नीचे वाली साइड पर रखकर सिलाई लगा लूँगी इस तरह से ऊपर वाली साइड पर, और इस तरह से इसको ऊपर वाली साइड पर फोल्ड कर लूँगी। ये देखें इस तरह से, यहाँ पर सिलाई लगा लें और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी पट्टी को इस तरह से रखकर सिलाई लगाकर इसको फ्रंट वाली साइड पर इस तरह से एक इंच की पट्टी बनाकर फोल्ड कर लें, ठीक है। इस तरह से मैंने दोनों जो है वो पार्ट रेडी कर लिए हैं। एक को जो है वो एक इंच वाली जो है वो उसको दूसरे के ऊपर रखेंगे। इधर से लेके यहाँ तक हम जो है वो सिलाई लगाकर यहाँ से बंद कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद बैक वाली जो टॉप है उसके ऊपर जो है वो इसी तरह से अटैच करके कंधा अटैच कर लेंगे। उसके बाद बैक गले की मैं कटिंग करूँगी। हल्की सी डीप कटिंग जो है वो आपने बैक गले की कर लेनी है इस तरह से। उसके बाद जो है वो हमने इस तरह से पट्टियाँ काट कर रेप पट्टी काटनी है आपने और ये हम गले के जो है वो नीचे इस तरह से रख कर सीधी वाली साइड पर यहाँ सिलाई लगा लेंगे। लगाने के बाद मैंने ऊपर जो है वो इसके ज़िगज़ैग लेस लगा ली है डिज़ाइनिंग के लिए। बहुत प्यारा जो है वो 14 अगस्त का ये फ़्रॉक जो है वो तैयार होगी। ये स्लीव्स हैं जिसकी लंबाई मैं जो है वो 12 इंच ले रही हूँ। लगा लेकर इस तरह से निशान लगाकर आप स्लीव्स की कटिंग कर लें। फ्रंट वाली साइड पर इस तरह से मोड़ कर सिलाई लगाएं और मैंने जो है वो बड़ा टंका करके सिलाई लगाकर ऊपर इस तरह से जो है वो मैंने ज़िगज़ैग लेस अटैच कर ली है। दोनों स्लीव्स की मैंने तैयार कर लिए हैं। उसके बाद इस तरह से फ़्रॉक के ऊपर इसको अटैच कर लें और साइड की सिलाई लगा लें। उसके बाद फ़्रॉक की जो है वो बॉटम वाली साइड पर इस तरह से जो है वो लेस अटैच कर लें। ये हमारी फ़्रॉक की फुल लुक है। अगर आपको डिज़ाइन अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।